तो आज हम देखने वाले हैं दोस्तों, अगर आपको Saqcess में लॉगिन करना है या रजिस्ट्रेशन करना है तो उसकी अगर आपको किसी ने रेफरेंस आईडी भेजी तो उस रेफरेंस आईडी के ज़रिए हम Saqcess में रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं। पहले उस आईडी पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको जिसने वो रेफरेंस लिंक भेजी है उसका आई उसकी आईडी और उसका नेम यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद फिर आपको पासवर्ड एंटर करना होगा। उसके बाद आपको जिसने वो उसके बाद आपको उसी पासवर्ड को कंफर्म पासवर्ड भी करना होगा। आप कुछ भी पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर सकते हैं जो आपको वैलिड लगता है। उसके बाद आपको अपना नाम, आपका मोबाइल नंबर, उसके बाद आपको आपका ईमेल आईडी और उसके बाद आपको यहाँ पे ये कैप्चा को क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर आपने जो मोबाइल नंबर रजिस्टर किया है उसमें आपका ओटीपी आएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पे ओटीपी आया है। ये है मेरा ओटीपी। तो आपको वो ओटीपी वहाँ डालना होगा और उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करते हो आपका आएगा ओटीपी वेरीफाई और यूजर रजिस्टर, और उसके बाद आपको यहाँ पे आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड दिखेगा।
तो दोस्तों, आज हमने रजिस्ट्रेशन कैसे करना है देखा है। ये यूज़र आईडी और पासवर्ड लेके आप आगे लॉगिन कर सकते हैं। Thank you.